हेलो दोस्तों आपका मेरा यूटूब चैनल पर स्वागत है तो आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि हम बचे कपड़े से साड़ी दुपट्टा से और सूट के वेश्ट कपड़े से कितने अच्छे कुशन कवर बना सकते हैं मैंने पहले से ही कपड़ा कट करके रखा है चलिए मैं सिलकर दिखाती हूँ मैं 16x16 के बना रही हूँ आप किसी भी साइज के बना सकते हैं देखे दोस्तों ये ट्रांस्टे कपड़ा है और मैं इसमें सेम कलर का लाइनिंग लगा रही हूँ अगर ठीक कपड़ा है तो आप उसमें किसी भी कलर का लाइनिंग लगा सकते हैं नहीं तो फिर उसमें वो दिखाई देगा और कोई भी वेश्ट कपड़ा लगा सकते हैं जरूरी नहीं है कि आप नया री कपड़ा यूज और तो और अच्छी सिलाई होती है तो बहुत अच्छा कपड़ा लगता है देखने में और अच्छी सिलाई नहीं होती है तो वो बहुत जादा खराब लगता है ठीक है इसलिए आप जो है अच्छे से सिलाई कीजिएगा क्योंकि quantity और quality बहुत अच्छे से दिखाई दे उसकी और आप ना इसमें थोड़ा सा थिक कपड़ा लगाना क्योंकि मेरा तो पतला ही कपड रहेगा क्योंकि यह नैट वाला है इसलिए आप ध्यान रखिएगा बनाने के टाइम और फ्रेंड इसको अच्छे से ही कटिंग कीजिएगा मेजर करके ही आप इसको नहीं तो कपड़ा छोटा बड़ा हो सकता है ठीक है मैं तो कर लेती हूँ क्योंकि मुझे 20 यर हो गया है काम करते करते स्टीचिंग का आप लोग विगनार्स होंगे तो आपसे थोड़ा खराब हो जाएगा ठीक है इसलिए आप ना उसको थोड़ा सुई धागे से लेके ना कच्छा कर लीजिएगा नहीं तो आपसे आड़ा टेड़ा कैसा भी हो सकता है ठीक है या फिर उसमें को कुछ ऐसे आलपिन जो आते आप उसको लगा लीजिएगा ठीक है और मैं इसको आपको सिलके दिखा रही हो देखिए लगाने के बाद कितना अच्छा लगेगा मुझे तो अपनी बनाई हुई चीज बहुत अच्छी लगती है वैसे तो सभी को ही अच्छी लगती है लेकि के बाद और सुन्दर लगे और कम पैसे में हमारा कितना सुन्दर सा कुशन कवर रेडी हो जाएगा ठीक है अभी देखिएगा आप ये और आप ना थोड़ा कपड़ा जादा ही कट कीजिएगा उसको सिलाई करने के बाद ना फिर कट कर देना लास्ट में अंदर से मैं तो आपका सीधा होने के बाद दोनों साइड सीधी सीधी आएगी आप अच्छे से उसको वीडियो को देखिएगा तो आपको सब अच्छे से समझ में आएगा अभी देखिएगा कितने अच्छे से बन जाएगा वो और जो अंदर का थोड़ा ज्यादा एक्स्ट्रा कपड़ा अभी होगा तो वो भी ना फिर कट हो जाएगा अगर कपड़ा कम रहे गया तो फिर हमारा कुशिन खराब हो जाएगा देखिएगा अभी देखना लगाने के बाद यह कितना सुन्दर दीखेगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा क्योंकि मेरा नया चैनल है तो आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अभी देखें मैं इसका बैक रेड़ी कर रही हूँ तो देखें मैं तो बिना ही किसी कच्चा किये या कोई भी पिन बगरा लगाए हुए मैं रेड़ी इसको कर ले रही हूँ आप नहीं कीजिएगा ऐसे क्योंकि आप बिगनर्स रहेंगे तो आप से नहीं हो पाएगा और फ्रेंड लाज्ट तक वीडियो जरूर देखिएगा फिर आपको मालूम होगा कि यह मैंने किस तरह कैसे मेरा कपड़ा वेश्ट जाने वाला था तो मैंने इसको यूज कर लिया है देखिए अभी मैंने इसको सीधा करके दिखा रही हूं तो देखेगा कितना अच्छा और सीक्वेस देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं यही कुशन आपका कितना मेहंगा अगर आप लेने जाते तो कितना मेहंगा आपको मिलता और ये मेरा देखना कितना सस्ते में और कितना अच्छा कुशन डेड़ी हो गया है तो आप भी कोई कपड़ा ऐसा वेश्ट में ये नहीं के फेक दे रहे हैं हर एक चीज छोटी छोटी सी हमारी बहुत यूज में आती है ये देखे कितना सुन्दर लग रहा है और लगाने के बाद तो देखना कितना सुन्दर लगेगा ये देखे एकदम पूरा मेजर के उसस में जो प्लेंड आपको कपड़ा है उपर साइड में कहीं आपको नजर जरूरा आएगा तो आप देखे मैंने वहां पर मेरे पास में रखी छुए थी पॉंपॉंपॉंवाली तो मैं ने बो लगा दी तियो और यह दे देखे मैंने पहले से ही रेडी करके रखी थी दूसरी कुशन ठीक है वो भी मेरी ऐसे बच्चे कपड़े की थी तो देखिए नए टेक्चर है इसका ये भी देखे कितना प्यारा सा लग रहा है आप बजार में लेने जाएंगे तो कितना महंगा को इतना कोशली मिलेगा आपको देखिए कितना प्यारा कितना अच्छा लग रहा है और देखो सिल्की भी कितना अच्छा और कितना सुन्दर लग रहा है देखिए देखिए आपका एक सबस्क्राइब तो बनता है नया यूट्यूब चैनल है लाइक शेयर जरूर करना आपका एक लाइक मुझे बहुत एंक्रेज करेगा देखे कितना अच्छा लग रहा है मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है पता नहीं आप लोगों को कैसा लगेगा ये तो आप लोग ही बताएंगे कि कैसा लग रहा है एक लाइक तो जरूर करना और सबस्क्राइब भी करना अब शेर भी करना और सबस्क्राइब भी करना